नमस्कार, जोहार। Breaking News चक्रधरपुर में सभी दर्शकों का स्वागत है। आप देख रहे हैं जो शटर बंद है, ताले लटके हुए हैं। Door step delivery, door step delivery का वाहन जो है आपको थोड़ी देर बाद उसकी तस्वीर हम दिखाएंगे। पहले हम जो गोदाम है उसकी तस्वीर आपको अवगत करा रहे हैं, तस्वीर दिखा रहे हैं। 31 दिसंबर के बाद खाद्यान्न जो है चक्रधरपुर गोदाम में नहीं आया है, जो कार्डधारियों को के बीच जो वितरण होता है। और जैसे लोग बता रहे हैं, जो परिवहन से डोर स्टेप डिलीवरी से जुड़े हुए लोग जो हैं बता रहे हैं कि दिसंबर 31 दिसंबर के बाद जो है खाद्यान्न यहाँ नहीं पहुँचा है। यहाँ देखते देख रहे हैं यह तस्वीर, सुबह होते ही समय अनुसार जो है यहाँ वाहनों की लंबी कतार लगे रहती है और डोर स्टेप डिलीवरी के तहत जो है खाद्यान्न राशन दुकानदारों के पास माने गांव तक खाद्यान्न पहुंचता है। परंतु ये जो जगह है अभी सुनसान नज़र आ रहा है। कारण यह है कि 31 दिसंबर के बाद गोदाम में जो है खाद्यान्न नहीं आ रहा है। इसका पूरा असर कार्डधारियों पर पड़ रहा है और विशेषकर मकर जैसे माघे जैसे त्यौहार के समय भी खाद्यान्न का वितरण नहीं होना एक चिंता की बात है। आप सीधा प्रसारण देख रहे हैं गोदाम की यह तस्वीर। गोदाम में चारों ओर ताले लटके हुए हैं और पूरा परिसर सुनसान नजर आ रहा है। आपको बता दें कि इस संबंध में जब जिला आपूर्ति पदाधिकारी, जो प्रभारी आपूर्ति पदाधिकारी के रूप में जो कार्यपालक दंडाधिकारी ललन कुमार सर हैं, उनसे बातचीत हो रही थी और उन्होंने बताया कि गोदाम में एक जो जिला मुख्यालय, चाहे सरायकेला की बात करें चाहे चाईबासा की बात करें, जो एफसीआई गोदाम में खाद्यान्न नहीं आने के कारण ये स्थिति हुई है। ये सिर्फ चक्रधरपुर की बात नहीं है, पूरे जिले में ये स्थिति उत्पन्न हुई है। माने खाद्यान्न चक्रधरपुर की बात करें तो चक्रधरपुर गोदाम में खाद्यान्न नहीं आने से मकर जैसे त्यौहार, माघे जैसे त्यौहार में भी लोगों को माने कार्डधारियों को खाद्यान्न नहीं मिला है। ये काफ़ी गंभीर मसला है। हालांकि।